तो hi guys, welcome to new view channel. तो फ्रेंड्स, आप लोगों में से काफ़ी ज़्यादा लोगों के जो है क्वेरीज आ रहे थे miui 13 को लेकर कि miui 13 का अपडेट कब आएगा, क्या कुछ उसकी लीक्स वगैरह आई है कि नहीं, कुछ Features बताओ उसके बारे में, कब आ सकता है miui 13 जो है लॉन्च हो सकता है उसके बारे में भी बताओ। तो यहाँ पर जो है इसकी न्यूज़ निकल के आ चुकी है। यहाँ पर जो है मैं आज के वीडियो में आपको बताऊँगा miui 13 के कुछ Features जो कि confirmed है आपको देखने को मिलेंगे miui 13 में। यहाँ पर जो है मैं डिवाइस लिस्ट के बारे में बताऊंगा और साथ ही Launch Date भी बताऊंगा कि आपको कब देखने को मिलेगा miui 13 जो है पहले चाइना में आएगा, फिर ग्लोबली आएगा, फिर इंडिया में आएगा। तो इसके जो तीन स्टेज होते हैं, पहले चाइना में ही आता है वो, फिर आता है आपका ग्लोबली जो कि आउट ऑफ द मार्केट मतलब पूरे वर्ल्ड में जो लॉन्च होता है, फिर आता है वो इंडिया में। तो इंडिया में जो है थर्ड स्टेज में आता है। तो यहाँ पर जो है आज के वीडियो में बात करेंगे सबसे पहले Features के बारे में, फिर बात करेंगे यहाँ पर जो है इसके डेट के बारे में कि कब आएगा, फिर डिवाइस के बारे में। तो डिवाइस लिस्ट भी मैं आपको दिखाऊंगा कौन-कौन से डिवाइसेस में आपको देखने को मिलेंगे। अगर आपका डिवाइस है इस वीडियो में तो आप ज़रूर से इस वीडियो को एक लाइक कर देना और चैनल के साथ जुड़ जाना सब्सक्राइब करके, क्योंकि miui 13 से रिलेटेड सारी जानकारी मैं आपको देता रहूँगा जब जब कोई भी अपडेट आएगी miui 13 की। और काफ़ी सारे इंटरेस्टिंग चैनल पे वीडियोस भी आते रहते हैं Unboxing, रिव्यूज़, स्पीड टेस्ट को लेकर, तो उसके साथ भी आप जो है देख सकते हैं, चैनल पे चेकआउट कर सकते हैं और चैनल को सब्सक्राइब भी कर सकते हैं। तो चलते हैं हमारी वीडियो की तरफ। वीडियो पसंद आए तो लाइक ज़रूर से कर दीजिएगा। तो यहाँ पर जो है सबसे पहले मैं आपको दिखाता हूँ यहाँ पर क्या-क्या Features आपको देखने को मिलेंगे। तो चलते हैं हम जो है लिस्ट की तरफ। यहाँ पर जो है मैंने यहाँ पर निकाल के रखे हैं इसके जो Features हैं, तो उसको मैं एक एक करके आपको दिखा देता हूँ यहाँ पर। तो सबसे पहले जाते हैं Features की तरफ। तो यहाँ पर जो है कुछ Features जो है miui 12 के हैं जो कि इम्प्रूव कर दिए गए हैं miui 12 से, क्योंकि miui 12 में भी जो है कम्प्लीटली वो एक स्टेबल नहीं था, स्टेबल था मतलब कि जो Features होते हैं ना वो और ज़्यादा आउट ऑफ द लेवल मतलब अपर लेवल के कर दिए गए हैं। तो यहाँ पर जो है सबसे पहले आता है इम्प्रूव्ड एनिमेशंस, तो टच सेंसिटिविटी। तो यहाँ पर जो है टच सेंसिटिविटी मतलब क्या है कि जैसे कि अगर आपके पास 60 हर्ट्ज़ वाला फ़ोन है तो उसका जो स्मूथनेस होगा ना उसको और ज़्यादा बढ़ा दिया जाएगा, जिससे कि आप जब टच करेंगे स्क्रीन को या स्क्रॉल डाउन अप करेंगे तो आपको काफ़ी ज़्यादा अच्छे एनिमेशंस देखने को मिलेंगे, काफ़ी ज़्यादा स्मूथ एक्सपीरियंस मिलेगा टच का। नेक्स्ट जो है वो है support for native screen recording. यहाँ पर जो है आप स्क्रीन रिकॉर्डिंग कर पाओगे, जैसे कि आप गेमिंग वगैरह जो रिकॉर्ड करते हो उसको काफ़ी ज़्यादा नेक्स्ट लेवल पे ले जा चुके हैं ये लोग, और उसमें आपको काफ़ी इंटरेस्टिंग Features भी देखने को मिलेंगे, जैसे कि आपको और अदर फ़ोन्स में देखने को मिलते हैं गेमिंग फ़ोन्स में, जैसे कि आप रिकॉर्डिंग करते हैं तो उसके अंदर आपको साउंड रिकॉर्ड करने का ऑप्शन आता है, साउंड चेंज करने का ऑप्शन आता है, तो वो सब चीज़ें भी आपको इसमें देखने को मिलेगी।
साथ ही बात करते हैं यहाँ पर नेक्स्ट फीचर की, तो more minimalistic theme with newer iconography. तो यहाँ पर आपको नए नए आइकन्स देखने को मिलेंगे miui 13 में। साथ ही miui 12 में जो है कोई भी आइकन्स वगैरह चेंज नहीं किए गए थे, बस जो है यूआई में इम्प्रूवमेंट किया गया था। तो यहाँ पर जो है आपको आइकन्स भी चेंज देखने को मिलेंगे miui 13 में। साथ ही आपको नए नए यहाँ पर जो है थीम्स भी देखने को मिलेंगे। miui 12 में जो है कुछ Features ऐसे ऐड किए गए थे जैसे कि सुपर वॉलपेपर्स, लेकिन यहाँ पर miui 13 में आपको टोटली थीम ही चेंज देखने को मिलेगी। बात करते हैं नेक्स्ट फीचर की, तो यहाँ पर scrolling screenshot and more add on instant editing features. तो यहाँ पर जो है जब आप स्क्रीनशॉट लेते हैं तो उसमें आप एडिटिंग कर पाओगे। अब तो पहले क्या होता था, जैसे ही आप स्क्रीनशॉट लेते थे तो यहाँ पर साइड में एक विंडो आ जाती थी, उसको आप एडिट कर पाते थे। तो अब उसमें और भी सारी चीज़ें एडिट कर दी गई हैं जिससे कि आप उसमें एडिट कर पाओगे उस इमेजेस को। नेक्स्ट फीचर की बात करते हैं तो वो है back gesture tweaking and additional support. तो यहाँ पर मैंने पढ़ा था कहीं पे कि यहाँ पर जो है नए एडिशनल फीचर ऐड करे जाएंगे बैक नेविगेशन गेस्चर में, जो कि आपको नीचे देखने को मिलता है। यहाँ पर जो है आप जब जो है एंड्रॉयड 11 में जो आपको गेस्चर्स देखने को मिलते हैं वैसे गेस्चर्स आपको इसमें देखने को मिलेंगे। साथ ही जो है काफ़ी स्मूथ एक्सपीरियंस हो जाएगा आपका गेस्चर्स का। तो नेक्स्ट फीचर की बात करते हैं तो वो है better display animations and screen support. तो यहाँ पर जो है एनिमेशंस तो miui 12 में काफ़ी ज़्यादा अच्छे कर दिए गए थे और miui 13 में उससे भी ज़्यादा नेक्स्ट लेवल कर दिया जाएगा। मतलब कि जितने भी स्क्रीन में आइकन एनिमेशंस वगैरह आपको देखने को मिलते हैं, वाईफाई ऑन ऑफ एनिमेशंस जो आपको देखने को मिलते हैं, वो और भी ज़्यादा इंटरेस्टिंग बना दिए जाएंगे और ज़्यादा मिनिमलिस्टिक एनिमेशंस आपको देखने को मिलेंगे। नेक्स्ट फीचर जो है वो है improve miui always on display. तो ऑलवेज ऑन डिस्प्ले को जो है यहाँ पर और ज़्यादा अपडेट कर दिया जाएगा। यहाँ पर मैं बता दूँ नॉन miui मतलब नॉन अमोलेड डिस्प्ले, मतलब जिनमें एमोलेड डिस्प्ले नहीं आते उनमें आपको ऑलवेज ऑन डिस्प्ले तो देखने को नहीं मिलेगा। और ये ऑलवेज ऑन डिस्प्ले फीचर सिर्फ आपके जो एमोलेड डिवाइसेस हैं उनको ही देखने को मिलेगा। तो उसके बारे में जो है आपको पता लग गया होगा कि miui जो है ऑलवेज ऑन डिस्प्ले सिर्फ एमोलेड डिवाइसेस में ही देता है, एलसीडी डिस्प्ले में अभी के लिए किसी भी डिवाइस या यूआई में नहीं आया है। नेक्स्ट फीचर जो है वो है scheduling option for airplane mode. यहाँ पर जो है आप एयरप्लेन मोड को शेड्यूल कर पाओगे। जैसे मान लीजिए आपको 4 बजे कहीं जाना है किसी मीटिंग में, तो आप 4 बजे का यहाँ पर शेड्यूल कर पाओगे एयरप्लेन मोड को। तो यहाँ पर काफ़ी इंटरेस्टिंग फीचर ये ऐड कर दिया गया है। शेयर मेनू ऐप पिनिंग कर दिया गया है। यहाँ पर जो है कोई भी आप जो है ऐप को उसको शेयर करोगे या फिर शेयर करने वाले हो तो उसका आप पिन कर पाओगे जो है सबसे ऊपर, तो वो ऑप्शन भी यहाँ पे ऐड कर दिया गया है।
Improved quick replies option with a wider acceptance on different apps. तो इम्प्रूव्ड क्विक रिप्लाइज क्या है कि जैसे आप अब जो है miui 12 में आपको एक फ़ीचर ऐड किया गया था, आप कोई भी जो है Telegram या व्हाट्सअप का जो मैसेज आता है उसमें आप क्विक रिप्लाई कर सकते थे। तो इसमें जो है miui 13 में उसको और ज़्यादा इम्प्रूव कर दिया जाएगा और यहाँ पर जो स्क्रीन आएगी वो और ज़्यादा वाइडर आएगी, जिससे कि आप मैसेज काफ़ी अच्छे से लिख पाओगे। नेक्स्ट फीचर जो है वो है dark mode support improvement and scheduling. Dark mode को आप जो है यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा इम्प्रूव कर दिया गया है और यहाँ पर जो है शेड्यूल भी करवाओगे, जैसे कि आप जो है रात का टाइम अगर सेट कर देते हो कि 11 बजे से 1 बजे तक आपका डार्क मोड ऑन रहना चाहिए, तो डार्क मोड उतने के टाइम के लिए अपने आप शेड्यूल हो जाएगा और उतने टाइम के लिए ऑन ऑफ होता रहेगा अपने आप। तो यहाँ पर जो है ये फीचर भी ऐड कर दिया गया है। नेक्स्ट फीचर है option to grant access only for once one time permission. यहाँ पर आप किसी भी ऐप को अगर इंस्टॉल करते हो तो उसको आप वन टाइम जो है परमिशन दे सकते हो, ग्रांट कर सकते हो। नेक्स्ट टाइम जब भी आप उसको इंस्टॉल करोगे तो वो दोबारा से एक्सेप्टेंस मांगेगा या परमिशन मांगेगा आपसे। तो ये काफ़ी सिक्योरिटी फीचर है, तो इसको भी यहाँ पे जो है काफ़ी ज़्यादा ध्यान दिया जा रहा है। miui 12 में भी काफ़ी ज़्यादा सिक्योरिटी को लेकर ध्यान दिया गया था, तो यहाँ पर जो है miui 13 में भी इसको ध्यान दिया गया है। चार्ज टर्बो फंक्शन यहाँ पर जो है आपने देखा होगा Realme UI में कि जो डॉट वाले होते हैं ना, मतलब कि पॉइंट इतने सेकंड, पॉइंट इतने सेकंड चार्ज जैसे परसेंटेज बढ़ती रहती है, तो वैसा ऑप्शन आपको अब देखने को मिलेगा miui 13 में, जो कि जैसे आपको 90% अगर चार्ज हो गया है, फिर 90.1, 90.2, 90.3 ऐसे करके जो है चार्जिंग ऑप्शन आएगा, जिसको कि चार्ज टर्बो फंक्शन बोला गया है। Better monochrome power saving mode, यहाँ पर जो है मोनोक्रोम मोड को यूज़ किया गया है। जब आप पावर सेविंग करेंगे ऑन, तो पावर सेविंग मोड के अंदर आपको एक फीचर देखने को मिलेगा बेटर मोनोक्रोम, जिससे कि आपका बैटरी कंजप्शन कम हो जाएगी और आपको बैटरी लाइफ अच्छी मिलेगी। तो मोनोक्रोम मोड का ऑप्शन यहाँ पे अनेबल करा जाएगा पावर सेविंग मोड में। Management of missed and older notification, यहाँ पर जो है अगर कोई ओल्ड नोटिफिकेशन है उसको यहाँ पे मैनेज कर दिया जाएगा कि उसको नीचे दिखाया जाएगा और कोई मिस नहीं होगा आपसे नोटिफिकेशन। कोई भी नोटिफिकेशन अगर आती है तो उसको आपको सबसे पहले दिखाया जाएगा इंपॉर्टेंट नोटिफिकेशंस को। तो अब जो है मैंने आपको Features तो गिना दिया, लेकिन अब बात है कि कौन से devices को आपको देखने को मिलेगा। device list आप अपने स्क्रीन पे देख सकते हो। यहाँ पर सबसे पहले आपको देखने को मिलेगा पोको सीरीज़ में, पोको के फ़ोन्स में, जो कि आप स्क्रीन पे देख सकते हो, Poco X three N F C, Poco X three, M two pro, M two, F two pro, X two pro, X two, C three. तो ये devices को जो है पोको के devices को देखने को मिलेगा miui 13 का अपडेट। यहाँ पर जो है नेक्स्ट जो है वो है Redmi सीरीज़। Redmi सीरीज़ काफ़ी ज़्यादा पॉपुलर है पोको के बाद। तो Redmi में जो devices हैं उनके नाम लेते हैं तो K thirty ultra, K thirty i five G, K thirty five G racing edition, Note nine pro, Note nine, K thirty pro zoom, K thirty pro, Note nine S, Note nine Pro Max, Redmi nine Prime, nine i, nine, nine A, nine C, ten X Pro five G, ten X five G, ten X four G, nine, k20 pro premium edition, K thirty, K thirty five G, k20 pro और इन डिवाइसेस को देखने को मिलेगा रेडमी सीरीज़ में miui 13 का अपडेट। नेक्स्ट लिस्ट की बात करते हैं तो वो है miui 13 Xiaomi devices के लिए, मतलब कि जो मी सीरीज़ होती है ना, जो कि out of the Indian market में है और इंडिया में सिर्फ mi 10 ही है अभी के लिए और शायद mi 10T भी आने वाला है। तो यहाँ पर उन सीरीज़ की बात करें तो यहाँ पर है Mi 10T Pro, Mi 10T, Mi 10T Lite, Mi Note 10 Lite, Mi 10 5G, Mi 10 Ultra, Mi Note 10, Mi Note 10 Pro, Mi 10 Youth 5G, Mi 10 Lite 5G, Mi 10 Pro 5G, Mi CC9 Pro, Mi Mix Alpha, Mi 9 Pro 5G, Mi 9 Pro, Mi 9 Explorer Edition और इन्हीं डिवाइस को सिर्फ मी सीरीज़ में देखने को मिलेगा miui 13 का अपडेट। अब जो डिवाइसेस रह गए हैं वो है ब्लैक शार्क, मतलब ब्लैक शार्क सीरीज जो भी आते हैं Xiaomi की तरफ से, उनमें आपको कौन से डिवाइसेस में देखने को मिलेगा वो है Black Shark 3 Pro, Shark 3, Shark 2 Pro, Shark 2 और शार्क 3S। तो इन डिवाइस को देखने को मिलेगा miui 13 का अपडेट। तो यही कुछ डिवाइसेस थे जिनको देखने को मिलेगा miui 13 का अपडेट। अब बात करते हैं कब आपको देखने को मिल सकता है miui 13। तो miui 13 का जो लॉन्च डेट अभी कंफर्म हुआ है, क्योंकि अभी रिसेंटली जो है लास्ट ईयर ही लॉन्च हुआ था का miui 12, तो उसी टाइम पे आ सकता है miui 13। तो Q2 2021 मतलब 2021 के सेकेंड क्वार्टर में आपको देखने को मिल सकता है, मतलब मिड में आएगा miui 13। तो सबसे पहले जो है यहाँ पर बताया जा रहा है कि बीटा आएगा, उसके बाद आएगा आपका स्टेबल। लेकिन बीटा टेस्टर जो है हो सकता है पहले चाइना में ही हो, इंडिया में जो है बीटा ऐसे भी बंद है, अभी बीटा नहीं आ रहा है, तो बीटा हो सकता है चाइना में ही रोल आउट होगा, इंडिया में नहीं होगा। तो पहले चाइना में आएगा Q2 2021 में, फिर एंड ऑफ द 2021 में आपको इंडिया में देखने को मिल सकता है, या फिर पहले ग्लोबली फिर इंडिया में, मतलब दिसंबर 2021 तक miui 13 आ जाएगा। तो यहाँ पर यही न्यू इन्फॉर्मेशन निकल के आ रही है miui 13 की। इसके आगे कोई भी इन्फॉर्मेशन आती है तो मैं आपको ज़रूर से अपडेट कर दूंगा। चैनल के साथ जुड़ जाइए जिससे कि आपको नए नए Features जो है miui 13 के या लेटेस्ट अपडेट्स आपको वीडियोस मिलती रहेंगी। और चैनल को सब्सक्राइब करके ना नोटिफिकेशन बेल को भी प्रेस कर लेना, जिससे कि नई वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल जाएगी। वीडियो को लाइक ज़रूर से कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब भी कर लेना। मैं मिलता हूँ आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय।